नमस्कार स्वागत आपका इस पूछारा ठोच शर्मा चले बड़ी ख़बर का सबसे पहले रूप कर लेते हैं सिसोधिया, मनीश सिसोधिया का बीजेपी पर बड़ा आरोप बदला लेने के लिए गिरफतार कराना चाहती है बीजेपी मैं गिरफतारी से नहीं दरता ये बात मनीश सिसोधिया ने कही दिल्ली में विकास के काम डिरेल करना चाहती है बीजेपी तो ये देखे तमाम आरोप मनीश सिसोधिया ने लगाए हैं और ये भी कहा कि उन्हें आशनका है मेरी गिरफतारी हो सकती है दिल्ली के उपमुख मंतरी मनीश इशोधिया को आज CBI ने दूसरी बार एकसाइस पॉलिसी के मामले में पूस्ताश के लिए बुलाए थी हमारे साथ मनीश जी है मनीश जी क्या वज़ा रही कि आपने पूस्ताश में ना जाने के वज़ाए एक्स्टेंशन मांगा है मैंने CBI के अधिकारियों से रिक्वेस्ट किया है कि इस वक्त दिल्ली के वितमंतरी होने के नाते में दिल्ली के बजट को फाइनल स्टेज पे लेका आया हूँ और उसको आखरी स्टेप्स मैं कर रहा हूँ दिन रात एक करके फाइनल सुरूप दे रहा हूँ तो इस में में एक एक दिन कुरूशियल है। आप मुझे फरवरी के अनट थाक यह का म संस्ट की गया हम जूब घूब अब लेकर बात यह है कि सिर्फ एक दिन के लिए मतलब आज के लिए बुलाएगिया हो सकता ही flu तक आपको amps्चों क्या आपको वहां रोका जाएगा अगर बात एक दिन की होती तो शायद मैं एड़ेस्ट करके चला जाता पर इनकी पूरी तैयारी है कि अब किसी ना किसी बहाने से बीजेपी मुझे अपना बदला लेने के लिए कि रफ्तार कराने की तैयारी कर रही है बदला किस चीज का क्योंक नोटिस दे देते हैं कि संडे के सुबह आ जाओ और ऐसे समय पे जब उनको भी पता है कि इस समय दिल्ली का बजट फाइनल स्टेज पर चल रहा है सारी तैयारी हो चुकिए बस अंतिम लोग स्वरूप दिया जा रहा है तो वैसे में अचानक मुझे इतने अरजेंट नोट का बजट रोकने की कीमत पर नहीं कि सब जानते हैं कि दिल्ली के लोगों का बजट अब जब मैं फाइनल स्टेज तक ले आया हूं तो मुझे यह तैयार करना है अगर बजट की प्रोसेस डीरल होती है तो दिल्ली कितना सफर करेगी इसलिए यह समय बहुत क्रूसियल है अगर आज जाते तो गिरफतारी होती है ऐसा क्यों कि पीजेपी सारा खेल खेली इसलिए रही है उनको भी पता है कि कोई घोटाला नहीं हुआ उनको भी पता है कुछ गड़बन नहीं हुआ लेकिन यह सेट फ्राइडे की शाम को हारते हैं सेटर्डी के सुपर मुझे एंड तक इसको फाइनल टच दे रहा हूं दिन रात मेरे लिए इंपॉर्टेंट है इस वक्त बजट बनाना इसके बाद मैं आ जाओंगा मुझे कोई दिक्कत नहीं है आप उसके बाद का कोई भी समय दे दीजेए तो आप उस्ताश के लिए पूरी तरह शामिल होने के लि ये समय चाहिए और यही वज़ा है कि CBI से इन्होंने समय मांगा है क्योंकि दूसरी तरफ ये भी आरोप लगा रहे है कि BJP जो है वो इनको गिरफतार करना चाहती है और बार बार उनके मन में इस बात का शंका है क्योंकि जिस तरह से नतीजे जिस तरह से सुप्रीम कोट के और आए M.C.D. को लेकर तो कहीं ना कहीं बदले की भावना से ये पूरी कारवाई हो रही है नई जिले से कैमरा पसंद दीपक दुबे के साथ अमित पांडी जूस 24